ये एक बंदा है ब्रिटेन का, है ना, इसका नाम है, इसको आप सर्च कीजिएगा गूगल में, इसका नाम है एंगस डिनन, है ना, A N G U S Angus और डिनन यानी कि D double E N O N, है ना, एंगस डिनन नाम का ये एक ब्रिटिश नागरिक है। ये कभी कभार टूरिज्म के नाम पर जो है कोलकाता आया रहा होगा और कोलकाता में आकर के झालमुड़ी उसने खाया, जो मुर्रा वुर्रा मिला करके जो बनाते हैं सरसों तेल डाल करके, बड़ा बढ़िया लगता है, वो शानदार लगता है। और आज आज के समय में, आज के समय में तो काफ़ी ऑनलाइन ऑनलाइन डिलीवरीज हो गई हैं, तो आपको अगर आपको अगर पिज़्ज़ा खाना हो या पेट भरने के लिए कुछ भी खाना हो तो आप ऑनलाइन ऑर्डर कर देते हैं और आपके घर में आ जाता है वो। लेकिन किसी समय में क्या होता था कि शाम के समय में कुछ खाने की तलब होती थी चाय के साथ, तो उस ज़माने में जो है झालमुड़ी या भेल का जो है काफ़ी चलन था, है ना। अभी भी जो है गाँव और कस्बे में आपको मिल जाएगा वो चलन, है ना। माने मुर्रा ला के रखेंगे घर में आप और उसको जो है सरसों तेल के साथ, मिर्चा के अचार के साथ और थोड़ा मिक्सचर मिल जाए उसमें, है ना, और इस तरह के तमाम सारी चीज़ें जो हैं, मसाला वसाला, चाट मसाला डाल दीजिए उसमें, है ना, और कई प्रकार का कुछ आप उसमें डाल सकते हैं। तो एक रेसिपी है और सरसों तेल की महक जो है वो गजब लगती थी, एकदम मतलब वो गंध जब उठती थी ना तो मज़ा आता था, मतलब सरसों तेल का जो गंध है वो अलग ही एक नशा है उसका। तो सरसों तेल वगैरह मिला करके झालमुड़ी जो है वो बनाई जाती है और काफ़ी मतलब हल्का और मस्त यह साफ सुथरा खाना है, है ना। और वो एक अखबार का जो है उसका पोटली बना करके <laughs> उसमें जो है आपको दे दिया जाएगा और आप राह चलते रहिए, है ना। कहीं आप तालाब के किनारे, नदी किनारे, समुद्र किनारे कहीं आप चल रहे हैं और आप उसको जो है थोड़ा-थोड़ा खाते रहिए और उसके बाद में जो है बातचीत करते रहिए और उसके बाद जब वो ख़त्म हो जाए तो उसके बाद में आप चाय पीजिए, मस्त कड़क चाय अदरक वाली, एक नंबर लगता था, मतलब वाकई में पूरा शाम को जो है तृप्त हो जाएँगे आप, है ना। तो ये जो बंदा है ब्रिटेन का, ये एंगस डीनन नाम है इसका और ये कभी जो है पहले कभी आया रहा होगा टूरिस्ट के रूप में यहाँ पर कोलकाता में। तो कोलकाता में आया तो झालमुड़ी इसके पल्ले पड़ गया और झालमुड़ी खा के काफ़ी अच्छा लगा इसको। तो इसको लगा कि क्यों ना मैं इसको ब्रिटेन ले जाऊँ। तो अभी जो है सुनने में आता है कि झालमुड़ी का स्टॉल लगाता है ब्रिटेन में, है ना। झालमुड़ी एक्सप्रेस के नाम से जो है स्टॉल लगाता है और ये कहाँ लगाता है, है ना। खैर वो सब तो खैर आपको मालूम पड़ जाएगा गूगल से, वो मेरा मुद्दा नहीं है। लेकिन मैं बताने की कोशिश क्या कर रहा हूँ इससे, है ना, ये एक उदाहरण है कि एक आप जो है झालमुड़ी खाते रहे होंगे, आपके पुरखे जो हैं खाते रहे होंगे, झालमुड़ी इतना बेहतरीन चीज़ है, है ना।
और जो है बैचलर अगर आप हैं, अगर मतलब आप कहीं हॉस्टल में रहते हैं, कहीं 1-2 कमरा किराए पर लेकर रहते हैं, तो भी जो है झालमुड़ी आप बना सकते हैं घर में, है ना? एक एक छोटा-सा डेगची ले लीजिए और उसमें जो है सब मिला-विला करके एकदम मस्त आइटम लगता है। उसको खाइए और पेट भर के एकदम संतुष्ट है आप हो जाएँगे और थोड़ा सब्ज़ी मिला देंगे उसमें तो आपका वो खाना भी हो सकता है, है ना? तो ये जो है आपके यहाँ परंपरा, ये आपकी विरासत है, है ना? तो ब्रिटेन का एक आदमी आया और उसको अच्छा लगा और उसको लगा कि हाँ, ये तो बड़ा अच्छा है, ना इसमें गैस लगता है, ना इसमें कोई चूल्हा लगता है, ना कोई पकाने की ज़रूरत है, ना कोई इसको भिगो के रखने की ज़रूरत है, है ना? मुर्रा डालो बाकी सरसों तेल डालो और तुरंत जो है तैयार हो जाता है और एक नंबर लगता है खाने में और उसको खा के संतुष्ट हो सकते हैं और खा करके जो है कोई बहुत ज़्यादा ये कोई मटन ना इसमें कोई अ, मतलब कोई मटन वाला मामला भी नहीं है कि हाँ, कोई बीमारी है कि नहीं है इसको देखें, है ना? एकदम साफ-सुथरा बेहतरीन खाना है, हल्का भी रहेगा, संतुष्ट भी करता है, है ना? बहुत बढ़िया है। तो उसको आपने छोड़ दिया, आप जो है आप मोमोज़ खा रहे हैं या जो भी कुछ पिज़्ज़ा खा रहे हैं या केक पेस्ट्री खाते होंगे, आपके बच्चे भी खाते होंगे, ऑनलाइन ऑर्डर भी करते होंगे, बताते भी होंगे अपने दोस्त को कि हाँ, आज तो खाना आपके जो मतलब घर में जो है ये ये मैं ये ये फ़ोन पे बातें भी होती होंगी कि हाँ, आज खाना बनाने का मन नहीं था तो इसलिए जो है हम लोगों ने बाहर से मँगा लिया, ऑ- ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया और उसी को खा के हम लोग संतुष्ट हो गए, है ना? तो ये सब जो है आप लोग बताते भी होंगे, आप लोग गर्व करते होंगे ये बात क- कहते हुए कि अ, हम लोग जो हैं बाहर से मँगा लिए, ऑनलाइन प्लेटफ़ॉर्म से मँगा लिए और हम लोगों ने पेट भर लिया और हम सोने जा रहे हैं, है ना? अ, लेकिन अ, ब्रिटेन का एक आदमी जो है अधेड़ उम्र का आदमी जो जो बहुत अमीर नहीं होगा लेकिन जो आया यहाँ पर झालमुड़ी को उसने देखा और वो ब- झालमुड़ी को सीखा उसने और वो ब्रिटेन में ला जा करके जो है झालमुड़ी का स्टॉल लगा रहा है, है ना? वो कितने पैसे पा रहा है वो महत्वपूर्ण नहीं है। ये महत्वपूर्ण ये है कि अपनी विरासत को आप छोड़ रहे हैं और आपकी विरासत को कोई दूसरा उठा के ले जा रहा है आपकी आँखों के सामने से और आप अपने आप को आज़ाद समझते हैं, आप अपने आप को स्वतंत्र समझते हैं, आप अपने आप को स्वाधीन समझते हैं। अपनी चीज़ को अपने पास रखते और दूसरे की चीज़ भी ले आते तो आप समझते कि आप चालाक आदमी हैं, आप बड़े व्यापारी हैं, आप घाघ हैं, है ना? तब हम कह सकते थे। लेकिन आप अपने आप को स्वाधीन समझते हैं, आप अपने आप को स्वतंत्र समझते हैं, आप अपने आप को आज़ाद समझते हैं और हर 15 अगस्त और 26 जनवरी को आप गाना बजाते हैं और तिरंगा लेकर के फिरते रहते हैं, बाइक के चारों तरफ अ, तिरंगा आप उसको ल- लटकाए रखते हैं। तो आप अपने आप को स्वतंत्र कहते हैं, आपके सामने से कोई आपकी विरासत की चीज़ जो है उठा उधर ले जा रहा है। बात सिर्फ़ झालमुड़ी की नहीं है बात सिर्फ़ झालमुड़ी की नहीं है। इस्कॉन जो है अ, जो international uh, international uh, society for Krishna consciousness है ना? इस्कॉन जो है आ, आपको अंदाज़ा नहीं है। आप अगर भारत में आप किसी भी शहर में अगर आप सड़कों पे निकलेंगे, भारत में दोहरा रहा हूँ अपनी बात को मैं, भारत में अगर आप आज सड़कों पे निकलेंगे, है ना? आपको ढेरों लड़कियाँ, ढेरों औरतें जो है वो पैंट शर्ट पहने आपको मिल जाएँगी, है ना? वो वो बिल्कुल बिल्कुल जो है कम से कम श्रृंगार किए हुए आपको मिल जाएँगी, है ना? वो नौकरी पे जाती होंगी, वो व्यवसाय पे जाती होंगी, है ना? वो वो जो है अ, जो है कई सारे व्यवसाय करती होंगी, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कहने का मतलब ये कि जब उतना बाहर निकलते हैं, तो जो है वो कहीं न कहीं जो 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 जनानापन है, जो फेमिनिज्म फेमिनिज्म जो है, है ना? जो अंदर का जो एक जो लड़कीपना है वो कम होता जाता है, है ना? ये होता है। तो यहाँ भारत में जो है लड़कियों को लड़कियों से उनका लड़कीपना छीना जा रहा है, है ना? व्यवस्था ऐसी बना दी गई है कि वो स्कूटी चला रही हैं, बाइक चला रही हैं, वो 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 आजकल किसी के पीछे नहीं बैठती हैं, है ना? इस तरह की बातें चलती हैं। तो अब उनका जो है साड़ी पहनना दिक्कत है, वो जो है आजकल जो है वो पैंट शर्ट और इस तरह के जो है तमाम सारे जो आउटफिट्स आ गए हैं और जो विदेशी परिधान है उनको ज़्यादा स्वीकार किया जा रहा है, है ना? ये जो है यहाँ चल रहा है मामला, यहाँ पर ये ट्रेंड अभी उछाल उफान पर है। लेकिन इसके उलट जो है इस्कॉन जो है वो दुनिया भर में क्या कर रहा है, आप अभी भी जाकर उसको सर्च कीजिए आप अपने अपने यूट्यूब में आप इसको सर्च कीजिए, जो यूरोपीय देश हैं, स्पेन हो गया, इटली हो गया, जो रूसी देश हैं, माने जो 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 स्लाविक लैंग्वेज बोलने वाले जो देश हैं, चाहे रूस हो, चाहे यूक्रेन हो, चाहे बेलारूस हो, यहाँ पर जो इस्कॉन के जो भक्त हैं, ये जो जो महिलाएँ हैं, ये पूरी तरह से भारतीय परिधान में सजती संवरती हैं और बिल्कुल पूरी तरह से श्रृंगार करती हैं। बिल्कुल जो ट्रेडिशनल जो बहुत पहले दशकों पहले जो है हम लोग कभी देखा करते थे उस तरह का साज श्रृंगार, वो आज जो है वो रोज़ाना वो करके और उसके बाद में फिर वो जो है जो है नृत्य करती हुई सड़कों से गुजरती हैं और वो जो आदमी रहते हैं वो आवाहन करते हैं कि आप भी हमारे साथ आइए, जुड़िए, कृष्णा का हम लोग भक्ति में हम लोग साथ में झूमें, है ना? ये जो है वहाँ पे परंपरा है। ये स्पेन में, इटली में वो लोग जो हैं वो लोग निकलते हैं और वो भगवत गीता किताब जो है वो कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसके संपर्क में आएँ और उसको जो है वो वो जो है वो उसको प्रचार प्रसार करने की कोशिश करते हैं, है ना? और बिल्कुल पुराने ढर्रे से जो पहले प्रभात फेरी का जो एक सिस्टम हुआ करता था, है ना? कि जो है भजन मंडली जो है निक, निकला करती थी सवेरे-सवेरे, तो उस समय जो है रेडियो, टीवी आपके घर में हो ना हो, लेकिन आप जब सुबह उठेंगे और अपना जो है दिनचर्या कर रहे होंगे तो आपको कहीं न कहीं कान में पड़ेगी आवाज़, भगवान की आवाज़ पड़ती थी आपके कान पर, प्रभात फेरी का जो सिस्टम हुआ करता था, है ना? उस प्रभात फेरी का सिस्टम जो है, उसको इन लोगों ने पुनर्- पुनर्जीवित कर दिया है। तो वो यूरोप में हुआ है और यहाँ पर भी कहीं न कहीं होता होगा, ब- इस्कॉन में मान लीजिए कि बैंगलोर में, मुंबई में कहीं-कहीं होता होगा, लेकिन इतने, इतने, इतने सारे मंदिर हैं, लेकिन प्रभात फेरी का सिस्टम कोई चालू कर रहा है क्या? हमारी जो संस्कृति है, जो हमारी जो परंपरा है, हमारे जो बच्चे हैं, आपके पास समय नहीं है उनके बाद उनको बै- बैठा कर के बताने का। लेकिन प्रभात फेरी का अगर सिस्टम चलता रहता तो उनके भी ध्यान में रहता कि हमारी परंपरा यही है कि हम लोग सवेरे-सवेरे भगवान का नाम लेते हैं और भगवान का नाम हम सुनते हैं, है ना? वो वो परंपरा कहीं न कहीं अ अ, लुप्त हो लुप्त हो रही है, है ना? तो ये समझने की ज़रूरत है कि आपकी झालमुड़ी भी आपके सामने से जो है कोई और ले जा रहा है और आपको जो है पिज़्ज़ा और और मोमोज़ अ, जो है थमा दिया है, आपके बच्चों को। आपके बच्चों को जो है मोमोज़ थमा दिया है और मोमोज़ जो है वो लाल चटनी के साथ खाना है और लाल चटनी के साथ खाते रहिए, खाते रहिए, खाते रहिए, जब तक कि जो है अ, आपके जो जब सुबह जो है आप शौचालय जाएँ तो आपको तकलीफ़ ना होने लगे, तब तक उसको खाते रहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपकी आपका बिल्कुल अ, पैसा दे के खाइए। ऑनलाइन पेमेंट कीजिए, पेटीएम करिए, है ना? कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और आपके सामने जो झालमुड़ी है, जो स्वस्थ खाना है, जो औरत, मर्द, बच्चे सभी पसंद करते हैं और न गुपचुप है, गुपचुप जो है विदेशी लोग आते हैं, वो खाते हैं और अ, गुपचुप जो है वो कई प्रकार के पैकिंग में जो है आजकल विदेशों में बिकता है। वहाँ के जो अ, जो जो बड़े-बड़े शॉपिंग मॉल हैं, वहाँ बिकता है वो, है ना? तो यहाँ पर ऑनलाइन आप खरीदिए, वो अच्छा दे रहा है, बुरा दे रहा है, बासी दे रहा है, ताज़ा दे रहा है, पता नहीं चल रहा है, लेकिन आपको वही खाने का मज़ा आ रहा है क्योंकि वो मॉडर्न है, आपको अच्छा लगता है कि आप किसी पर निर्भर नहीं हैं और आप अपने मैं कल कल वीडियो बनाया था, मिठाई पर मैंने बात की, है ना? मैंने कल वीडियो बनाया था, उसमें मैंने यही बात किया था कि भई मिठाइयाँ जो हैं, हमारे यहाँ बदनाम कर दी गई हैं, है ना? मिठाइयाँ जो हैं हम लोग के यहाँ परंपरा होती थी मिठाइयों का और अ, जो है वो हर साल जो है न त- त्योहारों के आस-पास जो है वो नकली खोआ, नकली मावा, नकली खोआ, नकली मावा की खबरें छाप-छाप करके आपने पूरा विश्वास हिला दिया है कि मिठाइयों पर कोई क्यों भरोसा करेगा, है ना? तो अब आप सोचते हैं कि काजू-किशमिश का जो है एक ठो बड़ा म- अच्छा-सा पैकेट बनाओ और वो म- स्वीकार भी करो और उसको दान भी दो। मतलब मैं किसी को गिफ्ट दूँगा तो वही दूँगा और कोई मेरे को गिफ्ट देगा तो वही देगा। तो इससे होगा ये कम से कम जो है वो उसमें खोआ-मावा का कोई सिस्टम नहीं है, काजू-किशमिश का सिस्टम है, उसको रखे रहिए। खाना हो खाइए, नहीं तो किसी और को बढ़ा दीजिए। है ना? सोनपापड़ी को लेके जोक मारते हैं लोग यहाँ पर, ऑनलाइन, सोनपापड़ी को लेकर। सोनपापड़ी इतनी बेहतरीन चीज़ है, है ना?
बहुत बेहतरीन चीज़ है, मैं बहुत पसंद करता हूँ। पहले सोन पापड़ी हमला हमारे यहाँ जो है माने अ, बहुत पहले जब इतना इतना मशीनीकरण नहीं हुआ था माने 80 के दशक में, तो उस समय जो है वो अ, जो है वो म- अ, जो गृहस्थ लोग होते थे, वो लोग बाकायदा जो हैं उनके अ, मने अ, वो जैसे जैसे हमारे पड़ोसी हैं, उन्होंने उन्होंने किसी को ऑर्डर देके बनवाया सोन पापड़ी, है ना? तो सोन पापड़ी का पूरा मटीरियल लेके आएँगे, वो बना के आपको देंगे, आप खाएँगे उसको, है ना? उसके बाद में फिर वो अपने अ, आस-पड़ोस में अपने अ अ, नाते रिश्तेदार में जो है रे- रेफर करेंगे कि हाँ भाई, ये सोन पापड़ी बढ़िया बनाते हैं, सस्ता बनाते हैं, इनको आप आप भी मौका दो, है ना? तो दूसरे घर जो उनको उनको बिज़नेस मिलेगा। दूसरे घर में उनको बिज़नेस मिलता था कि आप भी हमारे यहाँ भी आकर के जो है नमकीन बनाइए, सोन पापड़ी बनाइए, है ना? तो सोन पापड़ी का जो है बड़ा पुराना मेरे साथ तो कम से कम जो है बड़ा एक इमोशनल बॉन्डिंग है और सोन पापड़ी बड़ा अच्छा लगता है मुझे। लेकिन सोन पापड़ी को लेकर मज़ाक उड़ाते हैं अ अ, दिवाली के आस-पास, है ना? कि 10 साल पहले की सोन पापड़ी जो है वो आज भी लोग जो है घुमा रहे हैं दूसरे के यहाँ। तो अपनी मिठाइयों का, अपने सोन पापड़ी का, अपने झालमुड़ी का जो है आपको सम्मान नहीं करना है और वो जो है वो ऐसा मत समझिए कि आप उसको सम्मान नहीं कर रहे हैं तो वो पीछे चला जाएगा। वो कोई और लेके चला जाएगा और फिर आपके बच्चे जो हैं, बच्चों के बच्चे, उनके बच्चे, उनके बच्चे जो हैं वो समझेंगे कि अच्छा ये तो ब्रिटेन में ही ये सब ईज़ाद हुआ है। है ना? इतिहास ऐसे ही घूमता है, है ना? आपके जो बड़े-बड़े मंदिर हैं उनको तो कोई आप आ- आपको बताया नहीं जाता है। जो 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 बढ़िया जो आर्किटेक्चर है वो किसका ताजमहल का है, है ना? ताजमहल जो है वो सिखाया जाता है कि हाँ, ये देखो ऐसी इमारतें बनती हैं। आपके जो बड़े-बड़े मंदिर हैं वो तो आपको नहीं बताया जाता है कि हाँ, ये तो आपके बना पुरखे बना के गए थे, उनको बड़ा अच्छा अ, कौशल था इसका, वो तो आपको नहीं बताया जाता है। तो झालमुड़ी भी जो है कभी आपको जो है डॉलर में आप पेमेंट करेंगे और आप इम्पोर्ट करेंगे और अ, यहाँ पर जो है बड़ी-बड़ी कंपनियाँ इम्पोर्ट करेंगी तब आप खरीदेंगे उसको शौक से। आप कहेंगे कि हाँ, made in America, made in Britain, made in France jhalmuri हम खाते हैं, है ना? तो उस दिन का इंतज़ार कीजिए, आपके आपकी करनी तो उसी तरफ जा रही है, तो जब करनी उस तरफ जा रही है तो वैसे नतीजे भी सामने आएँगे ऐसा उम्मीद है। और अगर इस बीच में कुछ लोगों की बुद्धि काम कर गई, कुछ लोगों को सद्बुद्धि हो गई, तो हो सकता है कि हम अपनी विरासत को बचा पाएँ और जो बाहर अच्छा है उसको भी हम सहेज के ले आएँ, है ना? तो अब समय पर निर्भर है क्या चलेगा, क्या नहीं चलेगा वो तो समय जानता है, है ना? लेकिन संपन्नता आने के बाद में जो है अपने यहाँ की अच्छी चीज़ों को हम इस तरह से नकार देंगे, ऐसा मैंने कभी सोचा नहीं था।